जैसाहिराम नमस्कार मैं ब्रिजमोंसूरी स्वागत कर रहा हूँ आपका आपके इस चैनल में मैं ब्रिजमोंसूरी मोटिवेशनल स्पीकर, साइग्रंत राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट आज आपके लिए लेकर हाजिर हूँ एक नया विशे आज हम इस विशे पर चर्चा करेंगे, आप जानते हैं कि हम लगातार नए नए विशे आपके लिए लेकर हाजिर रहते हैं तो आएए आज का विशे शुरू करते हैं आज धन तेरस है, आज विशेष किर्पा परमात्मा की भक्तों पर होती है आज विशेश किर्पा भक्तों पर प्रबू की हो भी सकती है, हम बहुत अधिक शक्तियां ले सकते हैं, आज खरीदारी का दिन है, आज लोग शॉपिंग करते हैं, लक्षमी जनक चीजें अपने निवास पर लाते हैं, मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, कि आपने का आज का समान नहीं खरीदना है, अलमिनियम का समान नहीं खरीदना है, आज यहाँ पर हम बताएंगे एक ऐसी वस्तु जिसे खरीदने से बहुत ही यदालाब हो सकता है, एक ऐसी वस्तु जिसे यदि आप खरीद लेते हैं, तो सोना चांदी भी उसके सामने फीके हैं, मैं य सीरत यात्राएं की एक बार एक सादू उनके निवास पर आया सादू ने भोजन मांगा उन्होंने भोजन करा दिया सादू महाराज चले गए 15 दिन बाद फिर सादू महाराज आये भोजन मांगा उन्होंने करवा दिया सादू महाराज फिर चले गए ठीक 15 दिन बाद फिर आ उन्होंने बोजन दिया, तो सादु महाराज ने कहा कि मुझे ऐसा क्यूं लगता है कि जब भी आप मुझे बोजन देते हैं, आपके पास और बोजन नहीं होता है, तो जो क्रहनी थी, उसके आँखों में आंसु आ गए और उसने कहा आप सत्य कह रहे हैं, हमारे पास इतना ही भोजन होता है, प्रंतु अतिथी देव भव, हम आपको अपने निवास से खाली कैसे जाने दें, इसलिए वह भोजन आपको खिला कर हम पानी पी कर सो जाया करते हैं, सादु ने कहा कि चार रोज बात धन तेरस है, मैं आपको एक वस्तु बताता हूँ, वह वस्तु आप अ प्रंतो जरूरी है कि आप कम से कम दोसो व्यक्ति को जरूर बताएं कि ये वस्तु लानी है, तो आपके घर में कभी आर्थिक तंगी नहीं होगी, गरहनी ने कहा महराज मैं समझी नहीं, कहते हैं कि जो वस्तु मैं तेरे को बता रहा हूँ, तू आगे दोसो व्यक्ति को ब बताती है तो बहुत यदा बला होगा तब उस ग्रहनी ने कहा महराज खिर्पा कीजिए यदि आप कुछ ऐसा बता देते हैं जिससे हमारी आर्थिक तंगी दूर हो जाती है तो पूरी जिंदगी हम आपको कभी भूल नहीं सकते हैं सादु महराज ने कहा कि ये सब बताने के लिए मैं का लाओंगा इतना कहे कर सादु महराज चले गए अब ग्रहनी इंतजार करती रही कि कब अगला दिन आए और सादु महराज बताएं और वैवै वस्तु लाएं और उसका बागी उजवल हो जाए रात के वक्त उसने अपने परिवार से भी इस बहुत चर्चा की परिवार भी उच्छुकता से सादु महराज का इंतजार करने लगा अगले दिन शाम डलने को आगए परन्तु सादु महराज नहीं आए अब परिवार को लगा कि शायद उनकी सेवा भाव में कोई कम ही रह गई होगी तो सादु महराज ने अपना फैंसला बदल लिया होगा शायद अब वो ना आए इंतजार तो कर ही रहे थे थोड़ी देर बाद सादु महराज प्रकट हो गए उन्होंने बड़ी श्रदा के साथ पाउन दोये उनको बिठाया बोजन कराया और हाथ बांद कर उनके समक्ष बैठ गए सादु महराज ने कहा कि मैं आपको वैवस्तो बताने वाला हूँ आप वचन दीजिए कि आप दो सो विक्तियों को आगे जरूर ये बताएंगे ये सिर्फ आपने तक नहीं रखेंगे परिवार ने कहा महराज आप ऐसा क्यों कह रहे हैं सादु महराज बोले कि जब हमें कुछ अच्छा ग्यान मिलता है तो कहीं वार अग्यानता वश हम लोबी हो जाते हैं और सोचते हैं कि ये किसी को नहीं बताएंगे हम खुद लाब लेते हैं हम किसी को क्यों बताएं, किसी का बला क्यों हो, हम अमीर होंगे, दूसरे लोग क्यों अमीर हो, पर नदून को ये नहीं पता होता है, कि ये बताने से ही धन आपके पास आएगा, यदि आप नहीं बताते हैं, तो धन आपके पास नहीं आएगा, इसलिए इसको जैदा से जैद परिवार ने कहा कि हम बिलकुल बताएंगे महराज हम इस समय इस पोजीशन में तो नहीं है कि हम किसी को उपहार दे सकें परन्तु हम बताएंगे जरूर घर घर जाकर बताएंगे हम हर व्यक्ति को बताएंगे आप कोई मानता है या नहीं मानता वो उस पर निर्बर करता है प सादु महराज ने कहा कि बहुत सदारन सी वस्तु है मक्की का आटा कौर्ण बोलते हैं जिसे मकई छलियों में से दाने जो उतरते हैं उसका आटा बनता है कौर्ण भी बोल देते हैं तो आप मक्की का आटा अपने निवास पर ले आएए और ये धन तेरस के दिन ही खरीदना है यानि आज ही खरीदना है इसको खरीद कर ले आएए और यदि आप उपहार सवरूप दे सकते हैं तो यदा से यदा लोगों को उपहार सवरूप दे दीजिए अब सादू माहराज के कहने पर उस परिवार ने जैसे तैसे आदा किलो मक्की काटा लिया और अपने निवास पर लिया है अब एक क्या देखते हैं कि अगले दिन से ही जहां पर वो मजदूरी करते थे सिर्फ दस रुपे मजदूरी के मिलते थे वहां पर उनको सूपरवाईजर बना दिया गया और वेतन चालिस रुपेय रुजाना का हो गया ऐसे करते करते पतनी को भी काम मिल गया बच्चों को भी मिल गया और उनका गहर हरा बरा हो गया अब तीन महीने बाद सादू महराज फिर आये और पूछते हैं अब सुनाइए कहते हैं महराज आपकी किर्पा है हम बहुत खुश हैं कहते हैं आपने अपना वादा पूरा किया 200 विक्तियों को बताया कहते हैं जी बिलकुल बताया तो कहते हैं अब अगली दिवाली को ध्यान रखना यदा से यदा मक्की काटा उपहार सवरूप देना यदा से यदा लोगों को बताना फिर देखना जितना फायदा इस बार हुआ है उससे भी हजार गुना फायदा होगा उस परिवार ने वैसा ही किया और वह धन्ना सेट के नाम से मशुर हुए आपने बहुत सारी कताएं बहुत सारी कहानिया धन्ना सेट के नाम से सुनी होगी ये कता उन्ही के परिवार से है तो यदि हम चाहते हैं कि इस धन तेरस पर हम बहुत अधिक लाबर जित करें तो अपनी मा के हाथों से याटा ले ले जिए वो आपको उपहार कर दें यदि आपके बच्चे हैं आप अपने बच्चों को उपहार सब रूप देजिए ये जो बाते होते हैं इनके पीछे मूल कारण क्या है कोई नहीं जानता है ये चमतकारिक अशीरवाद हैं प्रमातमा के जो धर्ती पर हम सब को मिले हुए है हम श्रदा से कोई कारे करते हैं तो वह कारे संपूर्ण हो जाता है जब श्रदा नहीं होती है तो कारे संपूर्ण नहीं होता है आप लोग आटा ले आए गर में रखा तो आटे के साथ एक vibration आई कुछ लोग सोना खरीद लेते हैं, कुछ लोग चांदी खरीद लेते हैं, कुछ लोग बरतन खरीद लेते हैं प्रंतु मैं कहता हूँ कि चाहे आप जितना भी सोना खरीद लेजिए प्रंतु यदि आपने ये आटा नहीं खरीदा है तो उतना लाब नहीं मिलेगा प्रदु यदि आपने आटा खरीदा है और आपने उपहार सब रूप भी दिया है और दो सो व्यक्तियों को आगे बताया है तो फिर देखिए लाप फिर देखिए कैसे आपकी रुके हुए कारे बनते हैं कैसे आपकी तरक्की होती है कैसे आप जिन्दगी में आगे बढ़ते हैं ये सब कुछ उसी समय होना शुरू हो जाएगा जब आप अच्छे डंग से इस टोटके को इस उपाय को कर लेते हैं प्रभू कहते हैं कि जो मैंने तुझे विशेश दिन दिये हैं ज़िशेश दिनों में तुझे दूसरों का भला करता है तो तेरा भला तुम्हा बहुत यदा कर दिया करता हूँ यानि यदि हम दूसरों का भला करते हैं दूसरों की मदद करते हैं दूसरों के लिए हम अच्छा मांग दे हैं हमारा खुद का बला हो जाता है कहते हैं संसार का बला मांगते हैं हम तो हम बीच में ही आ गए हमारा बला खुद हो गया और संसार का बला मांगने का पुन्य भी हमें मिल गया जब हम सिरफ अपना बला मांगते हैं तो वो सिरफ हमारा बला होता है परन्तु जब हम संसार का बला मांगते हैं तो मांगने में जो हमने खुला दिल दिखाया उसकी वज़े से हमें मांगने का पुन्य भी प्रापत हो जाता है हम परमात्मा की शक्तियां चाहते हैं हम परमात्मा का शीष चाहते हैं तो हमें इस प्रकार से प्रबु के समक्ष बैठना होगा नतमस्तक रहना होगा फिर देखिए कैसे शक्तियां हमारी और बढ़ती हैं फिर देखिए कैसे हम परमात्मा के समीप जाते हैं फिर देखिए कैसे हम वैसा पा लेते हैं जो हमें मिलना चाहिए तो आप ये मक्की का आटा लाइए इसको करना कुछ नहीं है बस लाकर रख लीजिए सिरफ प्रमातमा की मूर्ति के समक्ष रखिए उनको बोलिए कि ये सविकार कीजिए इसको अम्रित बना दीजिए और फिर जहां आप अपना खाने पीने का समान रखते हैं वहां रख लीजिए आज कल पैकट बंद भी आते हैं आप वो भी ले सकते हैं गरीबों में भी बांड सकते हैं अपने गर पर भी रख सकते हैं तो ये एक ऐसी वाइब्रेशन लेकर आएगा जिससे कि आपके जिंदगी एकदम बदल जाएगी यदि आप कहते हैं कि आप पर बहुत करजा है यदि आप कहते हैं कि आपके परिवार में आर्थिक तंगी है आप कहते हैं परिवार में खुश ही नहीं है परिवार दुखी रहता है, परिवार अशान्त है, एक कतावर कहता हूँ, एक सादू संत थे, वह पांच घरों से बिख्षा मांगा करते थे, जिस पांचवे घर से वो रोजाना बिख्षा मांगते थे, वहाँ पर वो देखते थे कि हमेशा लड़ाई जगडा होता रहता है, एक दिन सादू महराज ने होसला करके परिवार के मुख्या को कहा कि मैं तेरे को यदि कुछ कहूं तो तू अराम से सुनेगा और वैसा करेगा, उसने हाथ जोड़ कर कहा कि प्रभू जरूर कहिए, मैं जरूर करूंगा, मैं आपने परिवार के कला कलेश है, बहुत परिश को नजर लगी हुई है और ऐसी वैसी नजर नहीं, ऐसी नजर है जो उतर भी नहीं सकती, तो इसको उतारने के लिए तेरे को दिवाली से पहले धंतेरस की इंतजार करनी होगी, उस दिन तू मक्की का आटा लेयाना, और सो किलो आटा लाना और बांड देना, और एक किलो आ इदर का कला कलेश सदैव के लिए समापत हो जाएगा, उस व्यक्ति ने ऐसा ही किया, मक्की काटा, उसने सो किलो ही लिया, बांड दिया, एक किलो आपने गर के लिए लेया है, गर में रखा, अब सादू महराज दो महीने बाद आए, तो पूछते हैं, तो उसने कहा महराज आपकी ऐसी किरपा हुई ऐसा शीश मिला कि आप हमारे गर में कभी कोई लड़ाई जगड़ा नहीं होता है, सभी बड़े प्रेम से रहते हैं, शान्त मन से रहते हैं, अब कोई किसी से जगड़ता नहीं है, उसने कहा महराज ये हुआ कैसे, तब उन्होंने कहा बेटा जो मैंने मक्की का आटा बोला था, धन तेरस के दिन जो वाइब्रेशन होती हैं, वो इन चीजों के साथ आती हैं, एक कन के साथ एक प्रतिशत वाइब्रेशन आती है, अब तुने इतना आटा लिया, तो कितने परसेंट वाइब्रेशन तेरे को मिल गई, तुने एक सोने का ग तेरे को वाइब्रेशन मिल गई किसी और वस्तु पूरी लेनी है तो यह आटे से ही मिलेगी इस प्रकार सादु महाराज के समझाने से उसे समझ आ गई तो आप भी समझ गए होगे कि आप एक बरतन लाते हैं तो एक परतिशत वाइब्रेशन मिली सोने की एक वस्तुल आते हैं तो एक परसंट वाइब्रेशन मिली प्रंतु यदि आप आटा ले आते हैं तो कितने हजार गुना वाइब्रेशन मिली ये अर्थ है इसका तो आप यदा से यदा वाइब्रेशन लेने की कोशिश कीजिए क्योंकि ऐसे दिन साल में एक बार ही आ तो इसलिए इस दन तेरस को भी बहुत गंटे पड़े हैं यह सब कीजिए यदा से यदा लोगों को शेर कीजिए ताकि आपको यदा से यदा लाब मिले क्योंकि यदि आप शेर नहीं करेंगे तो पूरा लाब नहीं मिलेगा कर भला हो भला अंत भलेगा भला इस कहावत पर चलिए और यदा से यदा लोगों को शेयर कीजिए ताकि आपको यदा से यदा शक्ती मिले यदा से यदा वाइब्रेशन मिले और आप यदा से यदा आगे बढ़ सकें अब मैं यहां इजाज़त चाहूंगा यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो गिर पैसे लाइक कर दें क्योंकि लाइक करने से मेरा होंसला बढ़ेगा और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें उनको भी लाब मिले और जब उनको लाब मिलेगा तो आ यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप WhatsApp कर सकते हैं, यदि आपने जनम पत्री दिखानी है तब भी आप WhatsApp कीजिए, जनम पत्री देखने की हमारी फीस होती है, आप जानते होंगे कि जनम पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जनम पत्री में बहुत सारे योग होते हैं योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी कई बार हम ग्रेहों के उपाए करते रहते हैं परन्तु हमें लाप प्रापत नहीं होता है हम लगातार ग्रेहों के उपाए कर रहे हैं बहुत सरे एस्ट्रोलजर्स के पास होकर आ चुके हैं लेकिन लाब नहीं मिला है कारण क्या है कारण ये होता है कि जनम कुंडली में योग होते हैं जब योग एक्टिवेट ना हो कमजोर हो तो ग्रह काम नहीं करते हैं और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपए कितने भी कीजिए आपको लाब नहीं मिलेगा कब तक जब तक कि उस योग को बली नहीं किया जाता एक्टिवेट नहीं किया जाता तो यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो वटसेप कीजिए सवाल है तब भी वटसेप कीजिए वटसेप का जवाब चाहरे हैं पांच दिन में मिलता है फोन मत कीजिए फोन यहां कोई नहीं उठाता है तो अब मैं इजाज़े चाहूंगा नमसकार खुश रहिए और आप